Hello everyone, welcome back to your academy, that is Achievers Academy. This side Nisha Sharma, hope you all are fine. So finally आप सबको न्यूज़ का बहुत अच्छे तरीके से पता है, मैंने शॉर्ट में बता ही दिया था क्योंकि न्यूज़ बताने का मकसद न्यूज़ ही बताना होता है, तो वो सबको पता चल चुकी है कि एचपीएससी का जो एग्ज़ाम है वो पहले 20 अक्टूबर को होना था आपका, और अब वो एग्ज़ाम आपका कब होगा भाई, 3 नवंबर को होगा। ठीक है, तो अब हमारा मकसद जो हो गया उस पर डिस्कस नहीं करेंगे, आगे जो स्ट्रेटजी हम शेयर करने वाले हैं जो अपने एग्जाम के लिए आप फॉलो करेंगे तो शायद आपके लिए बेहतरीन होगा, इस चीज़ के ऊपर हम काम करते हैं। ठीक है, इस मुद्दे पर अब क्या ही बात करनी कि काश 20 को हो जाता, बल्कि मैं तो पर्सनली इवन सभी स्टूडेंट अपने कॉन्फिडेंट थे, सभी स्टूडेंट की तैयारी बहुत अच्छी थी, सबको शायद हर्ट ही हुआ है कि एग्जाम क्यों ही पोस्टपोन हुआ, और मुझे भी पर्सनली ये लग रहा है एग्जाम हो जाता बढ़िया रहता, क्योंकि फास्ट एक फीलिंग है, एक श्रद्धा है, दुनिया व्रत रखती है तो कोई बहुत मतलब ठीक है, थोड़ा भूखा प्यासा रहना फील होता है नो डाउट, लेकिन फिर भी एग्जाम हो जाता तो ज़्यादा बेटर था, चले जाते एग्जाम दे आते, थोड़ा बहुत पानी वानी पी लेते रास्ते में, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत चल जाता है एग्जाम के मामले में, है ना, कुछ नहीं पीते, किसी की परंपराएं हैं वो एक अलग चीज़ें हैं, वाइन पे बात नहीं करेंगे, बट यूँ है पेपर हो जाता तो शायद बेटर हो जाता, फ्री हो जाते, बट कोई बात नहीं। अब आप इसको ना एक पॉजिटिव वे में लेंगे, ठीक है, आप इसको एक पॉजिटिव वे में लें कि आपको टाइम मिल गया है। ठीक है, अब कुछ बच्चों को लगता है यार क्या ही टाइम मिला है, दिवाली आ रही है, फेस्टिवल आ रहा है, वैसे ही टाइम वेस्ट हो जाएगा। अब वो आपके ऊपर है। देखो नो डाउट दिवाली एक एनुअल फेस्टिवल है, सबको अच्छा लगता है दिवाली का, I think सबको क्रेज होता है, लेकिन फिर भी मतलब इतना भी नहीं है, वो आपके हाथ में, आप कितना टाइम वेस्ट करना चाहोगे दिवाली पर। बहुत ज़रूरी नहीं होता हर चीज़ को एक्स्ट्रा करना और टाइम वेस्ट करना, वो आपके हाथ में है। मेरा मकसद है कि आपको नौकरी का टाइम मिला है तो आप इसको एक उसी वे में लें कि मुझे एक टाइम मिला है और मेरी जो कमियां थी मैं उनको अब सुधार लूँ, और नो रिस्क है भाई, एग्जाम है, जान लगा दूं या जाने दूं, वही वाली बात हो जाती है पेपर में जब आप सीरियस होते हो। तो मुझे लगता है इन सब फैक्टर को साइड में करो और अपना मैक्सिमम टाइम आप पॉजिटिव वे में लो और ये सोचो कि आपको एक वक्त मिला है और उस वक्त को आपको बेस्ट कैसे यूज करना है उसके ऊपर हम काम करते हैं। तो हम बात कर लेते हैं 15 डेज का स्ट्रेटजी। ठीक है, 15 डेज मैंने क्यों बोले हैं, क्योंकि आपको पता है 15 ही रह गए लगभग भाई, 18 दिन कोई मैटर नहीं करते, दिवाली वाला दिन वैसे ही चला जाना, एक आधा दिन पहले वैसे ही चला जाना, ठीक है, 20 का आप आपका वैसे ही चले जाना, पहले तो 20 को पेपर देते लेकिन आप 20 को फिर फास्ट में ही रहोगे, तो कहने का मतलब यहाँ पर आपका 15 दिन मान के चलते हैं। ठीक है, अब 15 दिन की स्ट्रेटजी को हम डिस्कस कर लेते हैं, 15 दिन की क्या स्ट्रेटजी आपकी हो सकती है। देखिएगा, आपको पता ही है कि आपके 4 सेक्शन हैं जो आपको पेपर में आने हैं। एक आपका जो राइटिंग वाला सेक्शन है, ठीक है, एक आपका राइटिंग सेक्शन आना है पेपर में, एक आपका ग्रामर आना है, एक आपका लिटरेचर आना है, और एक आपका आरसी एंड छुटपुट छोटे मोटे जो पॉइंट्स हैं वो आने हैं, ठीक है। अब आपके चार सेक्शन आने हैं, तो मेक श्योर आप ये मान के चले नवंबर को तो कट डाउन ही कर दे, ठीक है, क्योंकि एक की दिवाली है, दो को आप वैसे ही तो करोगे, तीन को आपका पेपर है, तो नवंबर को तो काउंट ही मत करो कि नवंबर आपकी डिक्शनरी में है, नवंबर आपकी डिक्शनरी में है ही नहीं। और आज कितनी तारीख है? आज चौदह है, मतलब कल पंद्रह ही होगी, ठीक है, पंद्रह दिन भी नहीं, चौदह ही दिन कह दो, ठीक है, एक दिन आपका बीच में एक आधी वैसे ही चला जाता है, तो चौदह दिन ही लगा लो कि आपके पास है। अब इस चौदह दिन में सबसे पहले तो आप ये देखिएगा आपकी कहाँ कमी रही है, क्योंकि मेरे हिसाब से जो बच्चे मुझसे जुड़े हैं दे आर कॉन्फिडेंट और वो रेडी थे एग्जाम के लिए, तो लेकिन फिर भी कई बार होता है हम होश पोश में रेडी होते हैं, हम जल्दी में उन चीज़ों को करते हैं, हमारा फिर भी बहुत सारी चीज़ें जो रह जाती हैं कि काश यार टाइम मिल जाता मैं इनको बेस्ट कर लेता, तो अब आप उसको बेस्ट करें। तो सबसे पहले तो आप इन चारों सेक्शन में ये देखें कि आपकी कमी किस सेक्शन में रहती है। तो मेक श्योर सबसे पहले तो आप ये चार दिन लगा के, मतलब बीस तारीख के बीस तारीख तक से पहले के जो दिन है, तो मेक श्योर आप उस पर्टिकुलर कमी को दूर करें जो आप खुद मन में सोच रहे थे। मुझे लगता है कोई भी स्टूडेंट है तो मन में जरूर सोच रहा होगा कि काश यार मेरे को टाइम मिल जाता, काश मैं पढ़ लेता, यार मेरा अच्छे से तैयारी हो जाती, ये वाला सेक्शन मेरा रह गया, यार अमेरिकन राइटिंग मेरी रह गई, यार मॉडर्न रह गया। तो अब आपका जो आपके माइंड में था ना कि ये पॉइंट मेरे रह गए हैं, तो मेक श्योर आप बीस तारीख तक उन सभी पॉइंट्स को रिवाइज कर लो अच्छे तरीके से, ठीक है। फिर आप इक्कीस तारीख से लेके इक्कीस तारीख से लेके तीस तारीख तक आप तीन तीन या चार चार दिन का स्लॉट बना लो। राइटिंग सेक्शन और आरसी के लिए तो आपको एक ही दिन का स्लॉट बनाना, सिर्फ एक दिन का। राइटिंग सेक्शन और आरसी के लिए सिर्फ एक दिन का स्लॉट बनाना, इक्कीस और बाईस, दैट्स इट. इक्कीस और बाईस को आपने पूरा राइटिंग सेक्शन को बहुत बेस्ट तरीके से रिवाइज कर देना है, ठीक है। फिर बचे तीन चार दिन आपको grammar as well as literature दोनों को साइड बाय साइड लेके चले। ये ना कि चार दिन ग्रामर करूंगा चार दिन लिटरेचर करूंगा, दिन में चौबीस घंटे होते हैं, आप जो भी टाइम निकालोगे पैरेलल आप ग्रामर को जल्दी, आई थिंक ग्रामर सबकी बढ़िया होती है इंग्लिश वालों की, तो ग्रामर को आप ज्यादा इजीली कर पाएंगे। अब कुछ का लिटरेचर अच्छा होता है, वो मुझे नहीं पता आपका कौन सा सेक्शन स्ट्रॉन्ग है। आपका जो सेक्शन स्ट्रॉन्ग है आप उस, उसको तो क्विक रिविजन करें, ज्यादा टाइम ना दे। जो सेक्शन कम स्ट्रॉन्ग है उसको थोड़ा सा ज्यादा टाइम दे, ठीक है। एचपीएससी की खास बात है कि आपको सिलेबस में से ही क्वेश्चन पूछता है, सिलेबस बहुत ज्यादा नहीं है। आपको सिंपल सी बात है, लिटरेचर के अंदर आपको romantics, Victorian, modern, post modern, American, इतना ही तो करना है। मतलब स्टार्टिंग की तीन चार एज तो कट गई ना, और लास्ट आपकी वो भी कट गई, अफ्रीकन वगैरह सब भी कट गई है ना। तो कुछ भी कहो लिमिट तो है ही। एक तो English literature इतना था, उसका इतना ही हिस्सा आपके पास आ रहा है, ठीक है। तो वहां पर भी आप जैसे मॉडर्न एज है और अमेरिकन वगैरह है, इनको बढ़िया तरीके से रिवाइज कर लो। आपको जरूरी नहीं है कि सारे राइटर्स करने हैं, कि मेजर भी और माइनर भी, मेजर राइटर करे और माइनर जो इंपॉर्टेंट है वो राइटर्स कर ले, ठीक है। तो इस तरीके से आप बेहतरीन तरीके से चीजों को एनालिसिस करेंगे करेंगे। पर्टिकुलर एज को रिवाइज करो, पहले पर्टिकुलर एज से रिलेटेड चीजों को रिवाइज करो, फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को एक्स वाई जेड किसी भी English literature की बुक से कर लो।
कोई भी है, भीमसेन दहिया है, प्रतियोगिता साहित्य है, अरिहंत है, आपके पास ऑब्जेक्टिव English literature है, जो भी मर्जी है, मतलब इंग्लिश वालों के पास एक आधी बुक तो होती होगी, तो आपके पास एक्स वाई जेड जो भी बुक है, आप पर्टिकुलर उस बुक के सारे एमसीक्यूज को क्या कर लो भाई, रिवाइज कर लो। तो इस तरीके से साइड में आप ग्रामर तो आपने एक बार सीख ली, पढ़ ली, वो चीज़ है ही। बैच में फिलहाल ये भी हो गया कि ऑलरेडी हमारी कंप्लीट थी, लेकिन मैंने लाइव भी स्टार्ट कर दी थी आपको क्विक रिवीजन के बाद, तो शायद अब आपके पेपर तक आपकी ग्रामर लाइव में भी दोबारा कंप्लीट हो जाएगी। तो ये भी आपकी एक ऑटोमेटिक रिविजन होती रहेगी मेरे साथ साथ, ठीक है। साथ में प्रैक्टिस हम कर ही रहे हैं, तो इस तरीके से आप धीरे धीरे करते रहोगे तो चीजें आपकी हो जाएंगी। मेक श्योर आप लास्ट के दो तीन दिन तो ढेर सारी दबा के प्रैक्टिस कर लो। एचपीएससी प्रीवियस पेपर के नाम पे हमारे पास सिर्फ एक ही पेपर है जो मैं ऑलरेडी आपको सोल्व करवा चुकी हूँ, ठीक है। हमारे पास बहुत ज्यादा पेपर नहीं है, बट सिंपल सी बात है, देखो आपको ना कोई ज्यादा चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है। मेरी बात को सुनो, आप सिर्फ ये देखो, अब आपका टारगेट है कम से कम टाइम वेस्ट करना। आपको मिनिमम टाइम में मैक्सिमम कंटेंट पढ़ने को मिल रहा है, चाहे कहीं भी मिल रहा है, आप वहां ट्राई करें, पढ़ें, कोई दिक्कत नहीं है। बस इतना ध्यान रखें कि आप टाइम दे रहे हैं एक घंटा और आपको कंटेंट मिले पंद्रह मिनट, आप टाइम दे रहे हैं पंद्रह मिनट, आपको कंटेंट मिले तेरह मिनट, तो definitely which one is better you can analysis well. तो यहाँ पर सिंपल सा आपको ध्यान रखना है कि आप कहीं भी मर्जी पढ़ें, कम टाइम में मैक्सिमम चीजें करने की कोशिश करें, ना कि मैक्सिमम टाइम में मिनिमम चीजें करने की कोशिश करें। आप सिर्फ अपना ज्यादा से ज्यादा टाइम चीजों को रिवाइज करने में दें। मेक श्योर आपके पास ग्रामर की कोई भी बुक है, एक्स वाई जेड कोई भी बुक है, सब में वही क्वेश्चंस होते हैं। अपने बेस्ट तरीके से आप चीजों को क्या करें भाई, रिविजन करने पे ज्यादा से ज्यादा काम करें, टाइम वेस्ट करने पे कम से कम काम करें। बस मेरा मतलब यह है कि ये दिन आपको मिले हैं तो इन दिनों को ऐसे ना गंवाएं कि यार मेरे को दिन मिल गए हैं, मैं इंजॉय कर लेती हूँ, कोई बात नहीं, अब तो फ्री हूँ, मैं एक दिन इंजॉय कर लेती हूँ, दो दिन कर लेती हूँ, कोई बात नहीं, अब तो दिन मिल गए हैं। ये दिन मिले हैं तो ये सोचो ये आपकी नौकरी में चार चांद लगाने के लिए आपको मिले हैं, तो मेक श्योर आप इनको सीरियसली लें और बहुत ज़्यादा मेहनत करें, ईजिली आप एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल, बैच में मैंने सब कुछ आपको करवा रखा, कोई आपको टेंशन वाली बात ही नहीं है। क्विक रिवीजन, अब आपके पास स्पेशल क्लास को पढ़ने का टाइम नहीं था, बहुत जल्दी में आपको लग रहा था स्पेशल क्लास कैसे पढ़ें, अब आराम से सारी स्पेशल क्लास को रिवाइज कर लो, क्विक रिवीजन सेशंस को रिवाइज कर लो। ग्रामर की डेली रात नौ बजे मंडे टू फ्राइडे मैं आपको प्रैक्टिस करवा ही रही हूँ, ठीक है। जितने भी आपके एचपीएससी के चैप्टर है सबकी मैं प्रैक्टिस ग्रामर की करवाई दूंगी। ग्रामर ऑलरेडी है और लाइव भी चल रही है, अब तो आपके एग्जाम से पहले लाइव भी दोबारा भी टॉपिक आपके लगभग लगभग हो जाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, चीजें आपकी बेस्ट होंगी, बस आप पढ़ते रहें। और ऑलरेडी एचपीएससी के नाम से एक प्लेलिस्ट है, जो बच्चे नए हैं मेरे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो बता दूं मैं, एचपीएससी पिछली बार भी हुआ था आपको पता, तो एक प्लेलिस्ट है एचपीएससी प्रैक्टिस के नाम से, वहां पर जितनी भी लिटरेचर की एजेस है सबकी प्रैक्टिस मैंने करवा रखी है, तो मेक श्योर आप वो प्लेलिस्ट भी एक बार विजिट कर लें, ठीक है भाई। तो I think this is all about HPSC PGT exam extend हुआ है, रीशेड्यूल हुआ है, तो बस ये सोचें now this is good for you, और इस टाइम को आप बिना बर्बाद करें। आप सेम खबर है कि एग्जाम पोस्टपोन हो गया, इस खबर को आप एक जगह देख लो या पचास जगह देख लो, एक ही बात है, ठीक है। तो don't waste your time, just work on your content, जान लगा दो या जाने दो। Have a good day, good day, bye bye, take care, thank you so much.